3 दिन से लगातार गिरावट के साथ बंद हो रहे share bazar में आज तेजी लौटी और बम्बई स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स 271 अंक और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी 73 अंकों की तेजी के साथ बंद हुआ।
1 फरवरी को देश का बजट संसद में पेश होना है। बजट में सरकार की तरफ से देश की अर्थव्यवस्था को मंदी से उबारने के लिए कुछ घोषणाएं किए जाने के संकेत दिए जा रहे हैं। आज सुबह अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें भी 3% से ज्यादा गिर गईं। इन सब के बीच सेंसेक्स 75 अंकों की तेजी के साथ 41,191 अंक पर खुला, लेकिन जल्द ही बाजार बिकवाली के दबाव में आ गया और सेंसेक्स लाल निशान पर पहुंच गया। दोपहर के समय सेंसेक्स 41,098 अंक के दिन के निचले स्तर तक पहुंचा, लेकिन बाद में इसमें तेजी लौटी और जल्द ही ये हरे निशान पर पहुंच गया। बाजार बंद होने से पहले ये दिन के उच्च स्तर 41,414 अंक तक पहुंचा और बाद में 271 अंकों की तेजी के साथ 41,386 अंक पर बंद हुआ। सेंसेक्स की 30 में से 23 कंपनियों के शेयर तेजी में और 7 कंपनियों के शेयर गिरावट में बंद हुए। सबसे ज्यादा तेजी L&T के शेयर 2.98% की रही, जबकि टेक महिंद्रा के शेयर 1.19% की गिरावट के साथ बंद हुए। निफ्टी 17 अंकों की तेजी के साथ 12,124 अंक पर खुला। यह आज 12,094 अंक के दिन के निचले और 12,189 अंक के उच्चतम स्तर तक पहुंचा और बाद में कल के मुकाबले 73 अंकों की तेजी के साथ 12,180 अंक पर बंद हुआ। निफ्टी की 50 में से 34 कंपनियों के शेयर हरे निशान में और 16 के लाल निशान में रहे। NSE पर 11 में से 10 सेक्टर इंडेक्स फायदे में रहे। रियल्टी इंडेक्स में सबसे ज्यादा 2.10% तेजी रही। सिर्फ मीडिया इंडेक्स 2.08 नुकसान में रहा। अधिकांश विदेशी बाजारों में आज गिरावट देखी गई। दक्षिण कोरिया का कॉस्पी 0.93%, जापान का निक्की 0.98%, हांगकांग का हैंगसेंग 1.52% और चीन का शंघाई कंपोजिट 2.75% की गिरावट में रहा। यूरोप में शुरुआती कारोबार में जर्मनी का डैक्स 0.42% लुढ़क गया। DB live की रिपोर्ट।